Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about chemical effects of electric current, यानी कि क्या इलेक्ट्रिसिटी पास करने से कोई केमिकल रिएक्शन होता है? केमिकल रिएक्शन होता है तो क्या-क्या होता है? कोई कलर चेंज होता है, कोई नया सब्सटेंस फॉर्म होता है, कोई गैस निकलती है, क्या ऐसा कुछ होता है इलेक्ट्रिसिटी पास करने से? देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी पास करने से ऐसा कोई केमिकल चेंज या कोई केमिकल रिएक्शन होता है या नहीं। यही हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। उसके पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी, हमने क्लास सेवन साइंस में पढ़ा था कि conductors are those which substances which are good, which allow electricity to flow, and insulators और bad conductors are those which do not allow electricity to flow. तो फ्रेंड्स, क्या अब हमने वहाँ पे एग्जाम्पल्स जो पढ़े थे वो सिर्फ सॉलिड्स थे, यानी कि मेटल्स के बारे में पढ़ा था that metals are good conductor of electricity. अब मैं यहाँ इस, अ, एट्थ क्लास में मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि क्या लिक्विड्स भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं? तो आप ही बता दीजिए, क्या लिक्विड्स इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं? हम इसको स्टडी कर सकते हैं एक, अ, एग्जाम्पल के through, but I am sure आप सबको पता है कि जो, अ, वाटर है, अगर मैं आपसे बोलूँ कि वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है या नहीं, सबसे हम, अ, इम्पोर्टेंट लिक्विड की बात करें वाटर, तो आपको पता है आपके पेरेंट्स आपको बोलते हैं कि बेटा, अ, गीले हाथों से इलेक्ट्रिक स्विच को नहीं छूना, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो अगर मैं इलेक्ट्रिक स्विच को प-, छूं और इलेक्ट्रिक शॉक मुझे लग जाए तो क्या होगा? इलेक्ट्रिक शॉक से हम अपने आप को बचाना चाहेंगे, इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि इल-, अ, इलेक्ट्रिक, अ, अप्लायंसेस को गीले हाथों से या फिर, अ, जब आप वेट फ्लोर पे खड़े हैं तब आप ना टच करें। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि वाटर डज कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। तो ये तो हमें समझ में आ गया कि हाँ भाई वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, तभी हमें ऐसा सिखाया जाता है बचपन से। तो देखते हैं हम इसको एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू, एक एक्टिविटी के थ्रू। तो यहाँ पे हमने क्या लिया है, हमने हमारा पूरा इलेक्ट्रिकल सेटअप लिया है, जिसमें हमने यहाँ पे बैटरी आपको दिख रही है ली है, फिर हमने यहाँ पर बल्ब लिया है और फिर ये कनेक्टिंग वायर्स तो आपको दिख ही रही है, और हमने इसको एक सैंपल में डिप कर दिया है जो कि लेमन जूस है। तो आप अगर ये, अ, स्विच ऑन करने पे, अगर मैं आपसे बोलूँ, यहाँ पर हम एक स्विच भी यूज़ करेंगे, अगर स्विच ऑन करने पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हुई तो ये बल्ब ग्लो करेगा। तो आपको क्या लगता है? ऑफ कोर्स ये एक्सपेरिमेंट आप अपने फिजिक्स लैब में जाके परफॉर्म कर सकते हैं, तो आप ये पाएंगे कि यस बल्ब ग्लोज, यानी कि lemon juice is a, is conducting electricity, यानी liquids can also conduct electricity. तो क्या कंक्लूजन निकला कि लिक्विड जो है दोनों वायर्स के बीच में है तो वो करंट को पास करने दे रहा है, तभी तो सर्किट कंप्लीट हो रहा है और तभी इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है और तभी बल्ब ग्लो कर रहा है। The current flows through the circuit and the bulb glows. तो आई एम श्योर ये आपको समझ में आ गया है।
नेक्स्ट, अगर मैं बात करूं, अ, अ, किसी ऐसे सब्सटेंस की जो इलेक्ट्रिसिटी को, अ, अपने थ्रू फ्लो होने देता है, कोई ऐसा लिक्विड जो फ्लो होने देता है बट बहुत ज़्यादा नहीं फ्लो होने देता। हर लिक्विड तो इलेक्ट्रिसिटी को अपने थ्रू कंप्लीटली पास नहीं होने देता होगा, तो कुछ ऐसे लिक्विड्स जो इलेक्ट्रिसिटी को अपने थ्रू थोड़ा सा ही पास होने देंगे, उससे क्या होगा, बल्ब बेचारा ग्लो ही नहीं कर पाएगा। तो बल्ब को ग्लो होने के लिए क्या चाहिए कि sufficient amount of electric current should be able to pass, यानी जो लिक्विड लिया है वो इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से कंडक्ट कर पाए। बट अगर कोई ऐसा लिक्विड ले ले जो इलेक्ट्रिसिटी को बहुत फीबली कंडक्ट करे, यानी बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी को अपने थ्रू, अ, अलाउ कर रहा है पास करने के लिए, तो वो हम कैसे डिटेक्ट करेंगे? वो हम डिटेक्ट करेंगे थ्रू एलईडी। तो फ्रेंड्स, हम सबको पता है आजकल एलईडीज का यूज होता है सारे, अ, टीवीज में, एंड हम तो बोलते हैं कि आजकल एलईडी टीवी ले लेना चाहिए। तो वो एलईडी होता क्या है? Here, so this is what is an LED. एक एलईडी एक ऐसा डिवाइस है जो कि छोटे से छोटे फीबल वीक करंट को भी डिटेक्ट कर लेता है और जो है ग्लो करता है। तो this is an example of LED. आप देख सकते हैं इसमें दो टर्मिनल्स हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल होगा, एक नेगेटिव टर्मिनल होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल डिवाइस है। जिसमें से कि अगर मैं बात करूं जो पॉजिटिव टर्मिनल है, जो पॉजिटिव टर्मिनल है, लॉन्गर वाला जो, लॉन्गर वाला जो टर्म लेड है, लेड है इसका, जो, अ, एक एलईडी की दो टांगे हम कह सकते हैं, तो जो लंबी वाली टांग होती है वो हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्ट होती है, और जो छोटी वाली टांग होती है वो हमेशा नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्टेड होती है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि एलईडी हम क्यों यूज करते हैं, क्योंकि जब एक वीक करंट भी पास करता है तो वो उसे डिटेक्ट कर लेता है। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, एक दूसरी एक्टिविटी स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कनेक्टिंग वायर्स हैं। ये आपको दिख रहा है कि एक मैच बॉक्स है जिसके ऊपर वायर लपेटी हुई है। तो, अ, ये एक पुराना मैच बॉक्स है जिसके ऊपर की हमने वायर लपेटी हुई है और अंदर हमने लिखा है, रखा है एक मैग्नेटिक कंपास, यानी मैग्नेटिक, अ, कंपास जो है उसमें एक नीडल होती है जो कि मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। और यहाँ पे मैं पुट करूंगी अपना सैंपल जो कि मुझे टेस्ट करना है। होगा क्या, ये बैटरी है, ये मेरा, अ, मैग्नेटिक कंपास है और यहाँ पे मैं सैंपल पुट करूंगी। Of course there will be a switch in the circuit. अब जब सर्किट कंप्लीट होगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगा, और इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगा तो हमने पढ़ा है क्लास सेवन साइंस में that it will produce a Magnetism and due to which this magnetic needle of the compass will deflect or will show deflection, because हमको पता है इलेक्ट्रिसिटी कैन प्रोड्यूस मैग्नेटिज्म। तो ये मैग्नेटिज्म कब प्रोड्यूस होगा? जब सर्किट कंप्लीट होगा और इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगा वायर्स के थ्रू। तो यानी कि सैंपल वो होगा जो इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो होने देगा अपने थ्रू। सो लेट्स सी, हम इस एक्सपेरिमेंट को रिपीट कर सकते हैं टैप वाटर से, वेजिटेबल ऑयल से और मिल्क से। तो आज मैं आपको बता देती हूँ कि टैप वाटर जब मैं यहाँ पर रखूंगी एज अ सैंपल, तो जो मेरा कंपास नीडल है वो डेफिनेटली डिफ्लेक्ट करेगा। और कमेंट सेक्शन में आपको डेफिनेटली मुझे ये बताना है कि वेजिटेबल ऑयल और मिल्क के साथ क्या होगा, क्या मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट करेगी या नहीं करेगी। Please do comment in the comment section below. Okay, next हम नेक्स्ट एक्टिविटी करते हैं। Take 2 teaspoons of distilled water in a clean dry plastic और रबर कैप। तो वही हम रबर कैप में या प्लास्टिक कैप में क्यों ले रहे हैं? क्योंकि वो रबर कैप या प्लास्टिक कैप वो खुद पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है, और जो हमें टेस्ट करना है लिक्विड वो हम ले लेते हैं हमारे उस कैप के अंदर। तो अगर मैं डिस्टिल्ड वाटर को उस कैप के अंदर लूँ, डिस्टिल्ड वाटर आपको आपके, अ, जो है केमिस्ट्री लैब में डेफिनेटली मिल जाएगा। एंड आपने ज़रूर देखा होगा कि, अ, जो भी आपके घर में, अ, जनरेटर्स होते हैं उनमें जो पानी डलता है वो भी इन्वर्टर्स में जनरली जो पानी डलता है that is also distilled water. So क्या रीज़न है उसके पीछे, आइए देखते हैं। तो हमने क्या किया, हमने ये टेस्टर यूज किया जिसमें हमने रबर का कैप लिया ताकि जो है रबर, अ, इंसुलेटर होता है इसीलिए हमने वो लिया। अब उसके अंदर हमने डिस्टिल्ड वाटर लिया और डिस्टिल्ड वाटर लेने के बाद हमने इसको भी प्रीवियस एक्सपेरिमेंट की तरह ही टेस्ट किया कि क्या डिस्टिल्ड वाटर कंडक्ट कर रहा है इलेक्ट्रिसिटी। तो क्या जवाब आया, डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी नहीं कंडक्ट कर रहा है, इसलिए मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट नहीं करेगी। जबकि अभी अभी हमने देखा कि टैप वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। तो क्या रीजन है कि टैप वाटर कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी? अगर मैं कोई एसिड डालूं, एच सी एल एसिड डालूं वाटर में मिक्स करके, वो भी कंडक्ट करेगी इलेक्ट्रिसिटी। अगर मैं कोई बेस डालूं, हम क्लास सेवन साइंस में पढ़ चुके हैं एसिड बेस एंड सॉल्ट्स में, बेस में ओ एच नेगेटिव आयंस होते हैं, जैसे कि एन ए ओ एच का अगर मैं सोल्यूशन यूज करूँ टेस्टर में, वो भी मैग्नेटिक नीडल को डिफ्लेक्ट कराएगा। तो क्या रीजन है कि डिस्टिल्ड वाटर जो है मैग्नेटिक नीडल को डिफ्लेक्ट नहीं करा पा रहा?
ये हम जानते हैं ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि डिस्टिल्ड वाटर में आयंस नहीं होते और आयंस की एब्सेंस की वजह से वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पाता। वेरस टैप वाटर में बहुत सारे आयंस होते हैं, क्यों? क्योंकि आप सबको पता है कि टैप वाटर में बहुत सारे डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं। हमें ये भी पता है जो पानी हम पीते हैं उसमें भी बहुत सारे डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए अच्छे होते हैं। तो वो सारे सॉल्ट्स जब टूटते हैं आयंस में, ये आयंस ही तो कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी। और distilled water is that water which is free from all salts. तो डिस्टिल्ड वाटर में सॉल्ट्स ही नहीं होते, आयंस ही नहीं होते, तो इसीलिए वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पाता। Distilled water is free of salts and is a poor conductor, and this is the reason it did not let the magnetic needle deflect. यही अगर मैं डिस्टिल्ड वाटर में थोड़ा नमक डाल दूं तो मैंने डाल दिया ना सॉल्ट, तो क्या मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट करेगी? The answer is yes. तो एसिड्स के सोल्यूशन, बेसिस के सोल्यूशन, सॉल्ट्स के solution are a good conductor of electricity and उनकी प्रेजेंस में इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हो जाता है। तो I hope this activity is clear to all of you. Chemical effects of electric current. जी हाँ, uh, मैंने आपसे यही पूछा था कि क्या इलेक्ट्रिसिटी पास करने से कुछ केमिकल रिएक्शन होगा, यही मैंने आपसे पूछा था। तो आइए देखते हैं इसको एक एक्टिविटी के थ्रू। यहाँ पर मैंने एक सेटअप लिया है अगेन, जिसमें मैंने बैटरी ली है एंड, uh, ये दो कार्बन रॉड्स लिए हैं। आप बोलेंगे आपको कहाँ मिलेगी? कोई भी, uh, यूज्ड सेल से आप केयरफुली अगर आप उसको ओपन करेंगे तो अंदर से जो निकलेगी वो होंगी कार्बन रॉड्स। तो सपोज आपने ये दो कार्बन रॉड्स निकाल ली। अब इन दोनों कार्बन रॉड्स के ऊपर आपने एक मेटल कैप चढ़ा दी ताकि ये, अ, जो है वायर से कनेक्ट हो तो कंडक्ट हो सके इलेक्ट्रिसिटी। तो ये वायर जो कि जनरली कॉपर वायर हो सकती है, कॉपर वायर को हमने मेटल कैप से कनेक्ट कर दिया और हमने कार्बन रॉड्स ले लिया और यहाँ पर हमने क्या ले लिया, वाटर में इन दोनों रॉड्स को डिप कर दिया। आइए देखते हैं अब क्या होगा। तो जब कार्बन रॉड को हमने निकाला कहाँ से, दो सेल्स से, कोई भी जो सेल आप यूज करते घर में जो आप ऑलरेडी यूज कर चुके हो और अब, अब वो वेस्ट है, उसको यूज कर लिया और बैटरी से कनेक्ट कर दिया और वाटर में डिप कर दिया। अब हमने उसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर दिया या फिर कोई भी ऐसा सब्सटेंस ऐड कर दिया जो कंडक्टिविटी को बढ़ा दे, क्योंकि हमें पता है लेमन जूस ने भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करी थी, हमने अभी अभी पढ़ा था। अब होगा क्या, जैसे ही सर्किट कंप्लीट होगा कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन ज़रूर दिखेगा। मे बी कि गैस कोई इवॉल्व हो जाए इन इलेक्ट्रोड्स पे। Why am I using the term electrodes? क्योंकि इन्हीं के सरफेस पे अब रिएक्शन होगी, इसीलिए इन कार्बन रॉड्स को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोड्स। तो मे बी इलेक्ट्रोड्स पे कोई गैस इवॉल्व हो जाए मे बी ऐसा हो कि एक इलेक्ट्रोड पे कोई केमिकल रिएक्शन हो, कुछ डिपॉजिट हो जाए। तो ये जो सारे चेंजेस होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के पास होने की वजह से, जब electric current, electric circuit complete हो जाता है, इसी को हम बोलते हैं chemical effects of electric current. So क्या क्या हो सकता है ये? कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हो सकता है, कोई गैस बन सकती है, कोई मेटल डिपॉजिट हो सकता है, कोई कलर में चेंज आ सकता है। तो ये जो है ये सारे ही कैरेक्टरिस्टिक होते हैं कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन के। तो कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन ज़रूर होता है जब इलेक्ट्रिसिटी पास होती है किसी भी सोल्यूशन के थ्रू। तो आइए एक डे टू डे लाइफ का एग्जाम्पल देखते हैं एक एक्टिविटी के थ्रू। आई एम श्योर आप सबने पटेटो देखा होगा और मैंने इस पटेटो को बीच में से दो पार्ट्स में कट कर दिया है। अब क्या होगा, मैंने इसमें दो कॉपर वायर ऐसे करके गड़ा दी और उसके बाद मैंने इसको कनेक्ट कर दिया बैटरी से और मैंने अगेन यहाँ क्या लगा दिया, मैग्नेटिक नीडल, जिसके आसपास मैंने वायर लपेट दी। तो अगर इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट होगा तो क्या होगा, ये मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट करेगी, क्योंकि जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी है it will produce magnetism and the magnetic needle will deflect. ये तो होगा ही होगा, बट पटेटो पे क्या असर होगा? पटेटो जो है यहाँ से आप देख सकते हैं ग्रीनिश कलर का हो गया है। तो अगर मैं आपसे बात करूं ये ग्रीन कलर का क्या रीजन है, कुछ ना कोई, कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन तो हुआ है। जब ये सर्किट कंप्लीट हुआ है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी अब फ्लो कर रही है, इलेक्ट्रिक करंट अब फ्लो कर रहा है, तो अगर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रहा है तो ये ग्रीन कलर का क्या मतलब है, यानी कि कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन जरूर हुआ है। तो ध्यान से देखिए, ये जो बैटरी है इसका पॉजिटिव टर्मिनल है या नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो जो पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड एंड है वहां ये ग्रीनिश ब्लू स्पॉट आ गया है। इसका क्या रीजन हो सकता है? जरूर कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुआ है इस कॉपर वायर के साथ और ये कॉपर वायर ने जो है इस वाले एंड पे ग्रीन कलर छोड़ दिया है, ग्रीनिश ब्लू कलर छोड़ दिया है। यानी there is some chemical reaction which has definitely taken place. यानी इलेक्ट्रिक करंट के पास होने से कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हो गया, तो क्या हम इसे कहेंगे chemical effect of electric current? जी हाँ। सो, अगर हमने ऐसा किया तो ग्रीनिश ब्लू स्पॉट आएगा पोटैटो पे अराउंड वन वायर जो कि पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जरूर कॉपर वायर का वहां कोई केमिकल रिएक्शन हुआ है। So this shows the chemical effect of electric current और इसके बारे में हम एक प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ पढ़ेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी डिस्कस करेंगे। Till then, thank you.
Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about chemical effects of current. So इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे आज अबाउट इलेक्ट्रोप्लेटिंग। सो, हमने हमारी लास्ट वीडियो में देखा था कि कुछ ना कुछ केमिकल इफेक्ट ज़रूर होता है इलेक्ट्रिक करंट पास करने से, कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन होता है जो हमें या तो एवोल्यूशन ऑफ गैस के फॉर्म में दिखता है, या फिर हमें दिखता है in the form of some colour change, या फिर हमें दिखता है in the form of some production of some new substance. So what can we do for this? Can we study this through electroplating? आइए देखते हैं व्हाट इज इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो हमने एक पोटैटो का एग्जाम्पल देखा था और अब आज की वीडियो में हम एक्चुअल एग्जाम्पल देखेंगे केमिकल सब्सटेंसेस का। तो मैंने क्या किया है यहाँ पे, मैंने एक इलेक्ट्रिक सर्किट लिया है जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रही बैटरी, और जैसे कि मैंने आपको बताया था वो सरफेस जिसपे केमिकल रिएक्शन होता है, यहाँ पर ये दो क्या है, इलेक्ट्रोड्स हैं, ये दो इलेक्ट्रोड्स हैं और ये दोनों इलेक्ट्रोड्स जो हैं यहीं पे केमिकल रिएक्शन होगा। अब ये मैंने दोनों कॉपर के बने हुए इलेक्ट्रोड्स हैं, इसलिए इनको हम कॉपर प्लेट बोल रहे हैं, और मैंने इनको डिप कर दिया है कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन में। कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला होता है सी यू एस ओ फोर। मैंने कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में इन्हें डिप कर दिया। जैसे ही मैं सर्किट कंप्लीट करूंगी यानी स्विच ऑन करूंगी तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट पास होगा, और इलेक्ट्रिक करंट जब इन इलेक्ट्रोड्स के थ्रू पास करेगा जो कि मेटल के बने, कॉपर मेटल के बने, तो कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन तो जरूर होगा। क्या आप बता सकते हैं क्या होगा? जो कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट जैसे कि हमने देखा दो चीजों का बना है, कॉपर आयन और सल्फेट आयन। तो ये कॉपर के जो आयंस हैं ये जो है ये होंगे इस फॉर्म में सी यू टू प्लस के फॉर्म में, और जो सल्फेट के आयंस हैं ये होंगे इस फॉर्म में एस ओ फोर टू माइनस के फॉर्म में। तो जो कॉपर आयंस हैं वो नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी की तरफ अट्रैक्ट होंगे, जो कि है ये, क्योंकि ये इसमें प्लस चार्ज है। तो जब ये यहाँ की तरफ अट्रैक्ट होंगे, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ अट्रैक्ट होंगे, तो ये जो सोल्यूशन है कॉपर सल्फेट का, यहाँ से कॉपर आयंस जो है इस इलेक्ट्रोड पे जाके जमा होते जाएंगे। अब उस कमी जो इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में कॉपर आयंस की कमी हो गई है, तो ये वाला जो कॉपर है ये डिसॉल्व होगा और थोड़ा-थोड़ा करके फिर से सोल्यूशन में आ जाएगा। तो सोल्यूशन से कॉपर यहाँ डिपॉजिट हुआ और कॉपर इस इलेक्ट्रोड से सोल्यूशन में वापस गया। तो क्या देख सकते हैं हम यहाँ पर, ये यहाँ गया और ये यहाँ गया। तो क्या लगता है आपको ये वाला जो कॉपर प्लेट है ये मोटा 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 थिक हो जाएगा क्योंकि इस पे कॉपर डिपॉजिट हो रहा है, और ये वाला जो इलेक्ट्रोड है इससे तो कॉपर आयन सोल्यूशन में जा रहे हैं, तो ये वाला इलेक्ट्रोड क्या हो जाएगा, पतला होता जाएगा। So this is known as electroplating. क्या हुआ इलेक्ट्रोप्लेटिंग? एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल की या सेम मेटल की जो कवरिंग होती है वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है। तो यहाँ जो हम देख रहे हैं वो क्या हो रहा है कि कॉपर मेटल के ऊपर कॉपर मेटल ही जमा हो रहा है, बट इसका तो कोई फायदा नहीं होगा डे टू डे लाइफ में। तो जब एक मेटल के ऊपर दूसरे किसी मेटल की कोटिंग करी जाए, इसी को हम बोलते हैं electroplating. So a layer of one metal can be deposited on the top of another. This is known as electroplating. यहाँ पर जो हमने एग्जाम्पल लिया है, कॉपर ही कॉपर के ऊपर डिपॉजिट हो रहा है। तो that shows you a simplest examples of simplest example of the chemical effect of electric current. तो कॉपर यहाँ से निकल करके इस इलेक्ट्रोड से सोल्यूशन में जा रहा है, और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कॉपर आयन सोल्यूशन से जो है नेगेटिव इलेक्ट्रोड के ऊपर जाके डिपॉजिट हो रहे हैं। तो आई होप ये पूरा आपको समझ में आ गया है। आइए इसे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सो, क्या कंक्लूजन है जो अभी हमने किया उसका? कॉपर सल्फेट डिसोसिएट किया कॉपर और सल्फेट आयंस में, और कॉपर जो है वो इलेक्ट्रोड की तरफ चला गया जो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड था, नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से। अब जो दूसरा कॉपर का इलेक्ट्रोड था जो पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड था, उसने क्या किया, उस कॉपर प्लेट से कॉपर जो है सोल्यूशन में डिसॉल्व होता गया। और सोल्यूशन ऐसा क्यों हुआ क्योंकि सोल्यूशन का कॉपर तो नेगेटिव वाले टर्मिनल से अटैच वाली प्लेट पे डिपॉजिट होता गया, जिसकी वजह से वो प्लेट मोटी होती गई और ये वाली प्लेट पतली पतली होती गई। सो कॉपर ट्रांसफर हुआ एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड पे। तो यही प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का। तो लेट्स सी इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या हुई, depositing a layer of any desired metal on another metal by the means of electricity. ये हुई इलेक्ट्रोप्लेटिंग। पर ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग हम करेंगे क्यों? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारी गाड़ी जो होती है उसकी शाइन खराब ना हो इसलिए उसको इलेक्ट्रोप्लेट किया जाता है किसी और मेटल से, अंदर का मेटल कोई और होता है। तो ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग जो है आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे जो आपकी बाइसिकल का हैंडल होता है, कुछ जो आपकी क्रॉकरी होती है, ग्लास वेयर्स आपको यहाँ दिख रहे हैं, कुछ एंटीक मेटल्स, कुछ एंटीक सब जो आपके होते हैं, कुछ एंटीक्स, उनमें ये कोटिंग होती है ताकि वो ख़राब ना हो, ताकि उनमें जंग ना लग जाए। तो ये पर्पस है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का, वो हमारे लिए यूज़फुल है। आई एम श्योर आपको पता होगा कि जो आ, आयरन ब्रिजेस होते हैं उनमें रस्टिंग हो जाती है, तो रस्टिंग की वजह से उनके ऊपर एक रेडिश ब्राउन डिपॉजिट आ जाती है। तो हमें उन्हें उस रस्टिंग से बचाना है, इसीलिए हम उनके ऊपर एक प्रोटेक्टिव कोट दे देते हैं किसी और मेटल का वाया इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो क्या होगा, रस्टिंग प्रिवेंट हो जाएगी और बहुत ज्यादा लॉस नहीं होगा। तो आइए कुछ और एप्लीकेशंस देखते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग की। क्रोमियम प्लेटिंग, जैसे कि मैंने आपको बताया कार के जो पार्ट्स हैं उनमें क्या होती है, क्रोमियम प्लेटिंग, यानी कार के ऊपर क्रोमियम की एक लेयर लगा देते हैं। क्यों? क्योंकि क्रोमियम की लेयर शाइनी होती है और स्क्रैचेस भी उस पर इजीली नहीं आते हैं, तो स्क्रैच रेजिस्टेंट होती है और ना ही खराब होती है इजीली, यानी कि उसमें जंग नहीं लगता आसानी से, इसीलिए उस शाइनी अपीयरेंस के लिए हम उस पर क्रोमियम की प्लेट चढ़ा देते हैं। This is known as chromium plating. और ये बाइसिकल हैंडल्स, व्हील रिम्स इनमें भी की जाती है, जैसे कि अभी अभी आपने पिक्चर्स देखी। अब अगर मैं बात करूं ज्वेलरी की, तो क्या आपने तो सुना होगा मार्केट में बहुत ज्यादा आर्टिफिशियल ज्वेलरी आ रही है, तो इसमें होता क्या है, पूरा गोल्ड तो नहीं होता, अगर गोल्ड होता तो फिर आर्टिफिशियल क्यों होता? तो अगर मैं कोई सस्ता सा मेटल ले लूं और उसके ऊपर गोल्ड की एक परत चढ़ा दूं, यानी कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर दूं गोल्ड से, तो क्या होगा, आउटर अपीयरेंस तो गोल्ड जैसा ही दिखेगा और अंदर गोल्ड होगा नहीं, तो क्या ये सस्ते में बिक जाएगा? जी हाँ। तो this is the use of electroplating in making artificial jewellery. तो आर्टिफिशियल ज्वेलरी इस तरीके से गोल्डस्मिथ बनाता है। अगेन हम अभी पढ़ चुके हैं कि आयरन के जो ब्रिजेस होते हैं उनको जंग लग जाती है, रस्टिंग हो जाती है। उस रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम उनके ऊपर एक कोटिंग कर देते हैं एक मेटल की जिसका नाम है जिंक, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गैल्वेनाइजेशन। तो गैल्वेनाइजेशन क्या होता है? Coating of zinc on iron objects to prevent rusting. तो अगर मैं जिंक की बात करूं, जिंक मेटल की, तो जिंक होता है Zn, और अगर मैं बात करूं आयरन के ब्रिजेस की तो आयरन होता है Fe। तो Fe आयरन के ब्रिजेस के ऊपर रस्टिंग हो जाती है, और रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, जिंक की कोटिंग कर देते हैं आयरन के ब्रिजेस के ऊपर या आयरन ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। तो उससे क्या होगा, ये जो रस्टिंग ऑफ आयरन है ये प्रिवेंट हो जाएगा, और इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं गैल्वेनाइजेशन। तो आई होप इलेक्ट्रोप्लेटिंग का क्या यूज है और उसे किया कैसे जाता है, कैसे एक मेटल को दूसरे मेटल पे डिपॉजिट किया जाता है, वो आपको समझ में आ गया है। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के एफ ए क्यूज डिस्कस करेंगे जो कि एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर सॉल्यूशंस, एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस भी हैं। So till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about chemical effect of current, electric current. So ये class 8 science का टॉपिक है। आज हम इस चैप्टर के सारे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चंस एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में भी आपको मिल जाएंगे। सो, ये क्वेश्चंस इस चैप्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आई एम श्योर आपने ये चैप्टर ज़रूर इसकी वीडियोस देखी होंगी, अटेंड किया होगा, और अगर नहीं किया है तो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर ज़रूर विजिट करें। तो आइए हम देखते हैं question number 1, fill in the blanks. Most liquids that conduct electricity are solutions of, हमें पता है एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स के सॉल्यूशंस जो हैं वो कंडक्ट करते हैं electricity. Next, the passage of an electric current through a solution causes dash effect. हमने इस चैप्टर में पढ़ा ही क्या है, Chemical effects of electric current. तो अगर हमने electric current पास किया है तो कौन से इफेक्ट्स आते हैं? Chemical effects. If you pass current through a copper sulfate solution, copper gets deposited on the plate connected to the dash terminal of the battery. बताइए कौन सा टर्मिनल होता है? नेगेटिव टर्मिनल। जी हाँ, हम पढ़ चुके हैं कि negative terminal of the battery पे ही जो है, जो कॉपर टू प्लस आयंस है वो अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि वो टू पॉजिटिव है और बैटरी नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे। तो therefore copper 2 positive ions are deposited at the negative electrode, negative terminal of the battery. The process of depositing a layer of any desired metal on another material by the means of electricity. जी हाँ, हम ये पढ़ चुके हैं, एक मेटल पे दूसरे मेटल का एक लेयर डालना, इसी को हम क्या कहते हैं? Electroplating. So I hope this is clear to you. तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चंस की तरफ। So next is, when the free ends of a tester are dipped into a solution, the magnetic needle shows deflection. Can you give the reason? तो अगर मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट हुई, यानी कि electric current फ्लो हुआ, बिकॉज इलेक्ट्रिक करंट जो है वो मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस करता है। वो जो मैच बॉक्स था वो कॉइल की तरह एक्ट करने लग गया, क्योंकि उसके ऊपर वायर हमने ऐसे करके कॉइल करी हुई थी, तो इसी वजह से मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट हुई, यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट हुआ, यानी कि जो हमने चीज़ टेस्ट करी, जो सब्सटेंस हम टेस्ट करे थे, is a good conductor of electricity, ये प्रूफ हो गया। Circuit is complete and it will be completed only if solution conducts electricity.
Name the three liquids which when tested in a tester in the manner, ये इस पिक्चर के हिसाब से अगर हमने टेस्ट किया विच मे कॉज, यानी कि वो, अ, मैग्नेटिक नीडल में डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस कर सकते हैं, ज़्यादा भी थोड़ा भी, तो क्या लिया जाए यहाँ पर कि वो डिफ्लेक्शन कॉज करे। कुछ ऐसे लिक्विड्स भी ले सकते हैं जो बहुत अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करे, और कुछ अगर एक आधा एग्जाम्पल ऐसा भी हो सकता है जो थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करे तो नीडल डिफ्लेक्ट होगी बट स्लाइट डिफ्लेक्शंस होंगे। सो, आइए देखते हैं। Name the liquids. Salt water, बिल्कुल हमने तो सही, अ, अ, चूज किया है सॉल्ट वाटर। हमें पता है salt water is a good conductor of electricity because उसमें सॉल्ट्स हैं, सॉल्ट्स में आयंस हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे, और ये जो आपकी मैग्नेटिक नीडल है ये डिफ्लेक्ट करेगी, और पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी और नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी जो है ये कनेक्टेड है इससे, एंड देन कनेक्टिंग वायर से सोल्यूशन से कनेक्टेड है। तो सर्किट कंप्लीट होगा और जैसे ही मैं स्विच ऑन करूंगी तो क्या होगा, आपका मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्शन शो करेगा, काफी ज्यादा डिफ्लेक्शन शो करेगा। लेमन जूस अगेन हमें पता है is a very good conductor of electricity, deflection होगा। Vegetable oil, vegetable oil is not a very good conductor, but हाँ slight deflection in the magnetic needle will be there. तो ये जो है, ये जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहे हैं और इसी की वजह से मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट करती है। Question 4, the bulb does not glow in this setup, list the possible reasons. यहाँ पे जो है ये लिक्विड जो लिया है इसके लेने की वजह से हो सकता है बल्ब ना ग्लो करे, क्योंकि हो सकता है कि ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हो ही ना। तो अगर ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है तो ये बल्ब हो सकता है थोड़ा सा ही ग्लो करे, इतना कम करंट जाए कि ये थोड़ा भी ना ग्लो कर पाए। तो फीबल करंट यानी this is a poor conductor of electricity, that may be the reason. और मे बी हमने स्विच ही ऑन ना किया हो, मे बी कि सर्किट कंप्लीट ही ना हो। अगर ये गुड कंडक्टर भी है तो अगर सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो क्या बल्ब ग्लो करेगा? नहीं। मे बी कनेक्शंस लूज हो वायर के और बैटरी के बीच के कनेक्शंस, मे बी इसीलिए ये बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। सो, ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जिसकी की वजह से ये जो है सर्किट, अ, कंप्लीट ना हो, या फिर गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ना हो, या फिर पुअर कंडक्टर हो इलेक्ट्रिसिटी का तो बहुत ही कम करंट जा रहा हो जिससे बल्ब ग्लो ना कर पा रहा हो। तो I hope these different possibilities are clear to you.
A tester is used to check the conduction of electric current through two liquids A and B. It is found that the bulb of the tester glows brightly for liquid A. अब अगर लिक्विड ए के लिए ब्राइटली ग्लो कर रहा है और लिक्विड बी के लिए बहुत डिमली ग्लो कर रहा है, तो ये तो पक्की बात हो गई कि A is a very good conductor of electricity, B is a poor conductor. तो liquid A is a better conductor of electricity than liquid B. बिल्कुल यही तो बात है, लिक्विड अच्छा कंडक्टर है इसलिए बल्ब ग्लो कर रहा है। तो बाकी सारे options as it is discard हो गए। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया। Does pure water conduct electricity? If not, what can be done to make it conducting? भाई हमें पता है प्योर वाटर में आयंस ही नहीं होते हैं, आयंस नहीं होंगे, सॉल्ट्स नहीं होंगे, आयंस नहीं होंगे तो इलेक्ट्रिसिटी कैसे कंडक्ट होगी? उसमें सॉल्ट डाल दो। कैसे सॉल्ट डालोगे? Dissolve a spoon of sodium chloride, जो आपके घर में नमक है, that is salt of course, तो उसको अगर डिसॉल्व कर दोगे तो क्या होगा? सॉल्ट्स की वजह से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल होगा, क्योंकि सॉल्ट्स किस में ब्रेक हो जाते हैं? आयंस में, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं for conduction of electric current. In case of fire, before the firemen use water hoses, they shut the main electrical supply for that area. Explain why. तो जो फायर होसेस होते हैं, यानी लंबी लंबी जो आ, उनके पास आ, ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिन, जिनसे कि वाटर बाहर आता है कंटिन्यूअसली, उनको होसेस बोलते हैं। तो वो होसेस को यूज़ करने से पहले वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक का जो मेन मीटर होता है उसको शट क्यों कर देते हैं, मतलब ताकि इलेक्ट्रिक सप्लाई पावर एकदम कट हो जाए, ऐसा क्यों करते होंगे वो? क्योंकि हमें पता है कि जो वो वाटर यूज़ कर रहे हैं वो water is a good conductor of electricity, उसमें आयंस होते हैं, वो टैप वाटर होता है, तो अगर उसमें आयंस होंगे तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे। तो अगर बाय चांस कोई भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई अप्लायंस से वो टच हो गए और इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो गई तो क्या होगा? इससे जो है इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है उनको भी और जो लोग हैं आसपास के एरिया में उनको भी। इसलिए वो क्या करते हैं, वो सप्लाई पावर जो है पावर सप्लाई कट कर देते हैं ताकि इलेक्ट्रिक शॉक से अपने आप को बचा सके। So this is because they, the water may conduct electricity, जो वाटर वो स्प्रे कर रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस से टच में आएगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक शॉक आ सकता है। A child staying in a coastal region tests the drinking water and also sea water with his tester. तो हम टेस्टर तो देख चुके हैं कि क्या होता है।
He finds compass needle deflects more in case of sea water. तो सी वाटर और ड्रिंकिंग वाटर में क्या डिफरेंस होता है? भाई हमें पता है ना सी वाटर में बहुत सारे डिजॉल्व सॉल्ट्स होते हैं, ड्रिंकिंग वाटर में इतने सारे डिजॉल्व सॉल्ट्स नहीं होते, वो तो बहुत सारे तरीके से प्योरीफाई होके हम तक आता है। और हम तो घर में भी आर ओ प्योरीफायर्स यूज़ करते हैं तो वो और ज़्यादा उसे प्योरीफाई कर देता है, सॉल्ट्स को हटा देता है जो रिक्वायर्ड नहीं होते हैं। बट सी वाटर में तो बहुत सारे सॉल्ट्स हैं, जितने ज़्यादा सॉल्ट्स उतना ही ज़्यादा बेटर कंडक्टिंग होगा आपका लिक्विड। तो therefore sea water is a better conductor of electricity than your water which you use at home for drinking. तो आई होप ये आपको समझ आ गया होगा, because of amount of dissolved salts is more in sea water. Is it safe for an electrician to carry out electrical repairs outdoors during heavy downpour? Heavy downpour, downpour मतलब कि बहुत ही ज़्यादा बारिश होने पे क्या बाहर, अ, बारिश वाले एरिया में, अ, क्या इलेक्ट्रिशियन को वर्क करना चाहिए इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के साथ, क्या कुछ रिपेयर करना चाहिए? आंसर इज़ नो, क्योंकि हमें पता है कि रेन वाटर में भी बहुत सारे डिजॉल्व सॉल्ट्स हो सकते हैं और वो salts good conductor of electricity होंगे। और अगर वो पानी वाले हाथों से या जब, अ, अ, जो आपका रिपेयर करने के लिए इलेक्ट्रिशियन आया, जब उनके कपड़े गीले होंगे, व्हेन ही will be wet, और अगर उन वेट, अ, हाथों से वो उन अप्लायंसेस को टच करेंगे तो उनको शॉक लग सकता है। तो इसीलिए बारिश के दिनों में हैवी, अ, जब रेनफॉल हो तो बाहर के एरिया में जहाँ पर वेट रहता है, इधर द फ्लोर और द इलेक्ट्रिशियन इज वेट, वहाँ पर इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को टच नहीं करना चाहिए, वहाँ पर रिपेयर का काम नहीं करना चाहिए, to prevent electric shock. Paheli had heard that rainwater is, a, is as good as distilled water, so she collected some rainwater in a clean glass tumbler and tested it using a tub, uh, using a tester. To her surprise, she found that compass needle showed deflection. Why? क्योंकि हमें पता है रेन वाटर में भी कुछ डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं, तो रेन वाटर में कुछ ना कुछ सॉल्ट्स होते हैं, थोड़े कम, सी वाटर से तो काफी कम, बट होते तो हैं। तो it will conduct electricity and therefore it will produce magnetism and the magnetic needle will deflect. Prepare a list of objects around you that are electroplated. तो भाई कोल्ड ड्रिंक की जो कैंस होती है उनके ऊपर टिन की कोटिंग होती है। जो हमारे कार के पार्ट्स होते हैं, बाइसाइकिल के हैंडल्स होते हैं, उनके ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग होती है, उन्हें हम क्रोम प्लेटेड बोलते हैं। हम ज्वेलरी को जो है किससे प्लेट, अ, किससे इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं, सिल्वर या कॉपर से, ताकि हम आर्टिफिशियल ज्वेलरी बना सकें। तो ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें कि हम यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ आयरन को हमें रस्टिंग से प्रिवेंट करना है तो हम गैल्वनाइजेशन करते हैं, जिसमें हम जिंक की प्लेटिंग करते हैं दरवाज़ों पे, विंडो पेन्स पे। तो I hope this is clear.
The process that you saw in activity 4.7 is used for purification of copper. A thin plate of pure copper and a thick rod of impure copper is used as electrodes. Copper from impure rod is sought to be transferred to the thin copper plate. Which electrode should be attached to the positive terminal of the battery and why? तो जब हमने ये सेटअप पढ़ा था तो हमने ये पढ़ा था कि एक कॉपर की प्लेट यहाँ थी और दूसरी कॉपर की प्लेट यहाँ थी। एक पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जुड़ी थी और एक नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जुड़ी थी। ऑल्दो मैंने यहाँ पे सिर्फ एक सेल ही डिपिक्ट किया है, बट हमें पता है यहाँ पर हमने लिया था कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन, और कॉपर सल्फेट मैं आपको बता चुकी हूँ कॉपर टू प्लस आयंस का बना है, और कॉपर टू प्लस आयंस अट्रैक्ट होते हैं टुवर्ड्स द नेगेटिव इलेक्ट्रोड, और इसीलिए वो सोल्यूशन से जाकर यहाँ यहाँ पर डिपॉजिट हो जाते हैं। और ये वाला जो आपका, अ, इलेक्ट्रोड है, यहाँ से कॉपर जो है यहाँ पर डिसॉल्व हो जाता है, तो ये रॉड पतला होता जाएगा, ये रॉड मोटा होता जाएगा। तो क्या लिया जाए यहाँ और क्या लिया जाए यहाँ, हमें तो चाहिए प्योर कॉपर। तो यहाँ पर हमने एक मोटी सी स्ट्रिप ले ली इम्प्योर कॉपर की, और यहाँ पर पतली सी स्ट्रिप ली प्योर कॉपर की, ताकि यहाँ से जो कॉपर है जब वो यहाँ सोल्यूशन से यहाँ डिपॉजिट हो, और यहाँ से जो कॉपर है जो ओनली प्योर कॉपर है वो फिर से सोल्यूशन में और फिर सोल्यूशन से यहाँ डिपॉजिट हो जाए। और इससे क्या होगा, ये इम्प्योर कॉपर की मोटी सी स्ट्रिप पतली होती जाएगी और ये प्योर कॉपर की पतली सी स्ट्रिप जो हमने ली थी उस पर और प्योर प्योर कॉपर आकर डिपॉजिट होता जाएगा, वो मोटी हो जाएगी। सो, कौन सी प्योर कॉपर की स्ट्रिप होनी चाहिए जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड से कनेक्टेड है। So the negative, the pure should be connected to the negative terminal of the battery and the impure should be connected to the positive terminal of the battery. तो ऐसा क्यों है? क्योंकि जो C U two plus ions है वो किसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे? नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। तो आई होप ये सारे क्वेश्चंस NCERT के, अ, आपको क्लियर है। तो this is all about the NCERT in text questions and in our next video हम class 8 Science का अगला चैप्टर पढ़ेंगे। आई होप आपके लिए ये वीडियो यूजफुल थी। Till then thank you.